दीप, एक ऑप्शन स्ट्रेटजी रेकमेंड करना चाहूंगा मैं। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि एक अच्छा आइदर साइड मूव आ सकता है पॉलीकैब में। यहाँ पे आप इसका 4300 के स्ट्राइक का पुट ऑप्शन खरीदे, 4500 के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन खरीदे। अभी 4400 पे ट्रेड कर रहा था, सौ रुपए ऊपर सौ रुपए नीचे का कॉल पुट खरीदे। 86 पर मिलेगा आपको दीप कॉल ऑप्शन और 72 पर मिलेगा आपको पुट ऑप्शन। सो 86 और 72 ये जब आप जोड़ी खरीदते हैं कॉल पुट की, तो आपका जो टोटल लागत होगी, टोटल जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो 158 पॉइंट्स का होगा। 100 का लॉट साइज है दीप, सो आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट है पंद्रह हजार आठ सौ रुपए के आसपास का होगा। ये पंद्रह हजार आठ सौ, सोलह हजार रुपए में ये स्ट्रेटेजी आपकी बन जाएगी, जिसे कहते हैं हम लॉन्ग स्ट्रैंगल दीप। एक स्ट्राइक ऊपर कॉल ऑप्शन खरीदा 4500 का एंड 4300 का पुट ऑप्शन खरीदा, 86 एंड 72 रिस्पेक्टिवली। एक सौ अट्ठावन पर ये बनाइए आप दीप, इसमें स्टॉप लॉस रखिए 110 का। सो आपका चार हजार आठ सौ रुपए के आसपास का एक डाउन साइड रिस्क बनेगा, क्लोजिंग बेसिस पर रखेगा। ये टारगेट्स ऊपर में दीप इसके निकल कर बनेंगे दो सौ छह और दो सौ तीस, two zero six, two thirty, ये दो लेवल्स अगर आते हैं टोटल जब यहाँ पे होता है तो आप इसमें प्रॉफिट बुक कर दीजिए, पूरी एग्जिट कर दीजिए स्ट्रेटेजी। ये पार्शियल एग्जिट नहीं करना है कि ऊपर चले गया तो कॉल में प्रॉफिट कर दूं, पुट खड़ा रहूं, या नीचे आ गया तो पुट में प्रॉफिट बुक कर दूं, कॉल में खड़ा करूं। दोनों एक साथ आपको स्क्वायर ऑफ करना होगा, एक प्रॉफिट में होगा एक लॉस में होगा, मगर टोटल जो है थी वो दो सौ छह, दो सौ तीस होता है, उसके आसपास प्रॉफिट बुक कीजिएगा। टोटल का एक सौ दस रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा। पॉली गैप में मुझे ऐसा लग रहा है इधर साइड आपको दो सौ, तीन सौ रुपए का एक मूव देखने मिल सकता है और एक्सपायरी को और दो हफ्ते है।
तो एक ही स्ट्राइक प्राइस का लेना है अलग अलग और दोनों खरीदनी है, राइट? चार हजार तीन सौ का कॉल लेना है, करेक्ट?
नहीं नहीं, चार तीन सौ का अनिल जी पुट ऑप्शन खरीदना है, चार चार सौ पे अभी है जी,
अच्छा, चार हजार तीन सौ का पुट लेना है। एक मिनट, ये वाली हटा दीजिए। चार तीन सौ का पुट लेना है और कॉल खरीदना है
चार पांच सौ का अनिल जी। तो एक सौ रुपया ऊपर कॉल ऑप्शन खरीदे, सौ रुपया नीचे पुट ऑप्शन खरीदे।
चार हजार पाँच सौ का। ओके, चौवालीस सौ पे चल रहा है तो सौ ऊपर। और टोटल कॉस्ट इसकी कितनी आएगी दोनों के खरीदने की? दो सौ एक, एक सौ अट्ठावन।
एक सौ अट्ठावन की आएगी अनिल जी, वन फिफ्टी एट का टोटल कॉस्ट है, तो सौ का लॉट है अनिल जी, तो पंद्रह हजार आठ सौ, सोलह हजार के आसपास की आपकी ये स्ट्रेटेजी बन जाएगी।
ओके, तो आप खरीदिए तैंतालीस सौ का पुट ऑप्शन, पैंतालीस सौ का कॉल ऑप्शन। सौ रुपये ऊपर बीच में चौवालीस सौ पे कर रहा है। अगर ब्रेकआउट देके भाग गया तो कॉल ऑप्शन कमाई करा देगा, नीचे वापस घुस गया तो पुट ऑप्शन कमाई करा देगा। बड़ा मुंह आने की उम्मीद कर रहे हैं जय, और इसीलिए दोनों ऑप्शन खरीद रहे हैं और दोनों ऑप्शन खरीद कर एक सौ अट्ठावन रुपये की प्रीमियम देने को है तैयार। ये आपके लिए स्ट्रेटेजी पोली।